एक्सेल में आज हम जनरेट करना सखेंगी इसके पहले मैंने L सेक्षन कैसे बनाना यह वीडियो डाल शुका है अगर आपने नहीं देखंगा तो सब्सक्राइब करने वीडियो की बनाने के लिए यहां पर हमारे कास देटा यह सामने टाइब बाइब है चैनेज है, अफसेट है, OGL का लेवल्स है, MPM और DM के लिए लिए है, उसके पहले सब के पहले आपको अफसेट से लेकर ये पुरा हेडिंग के साथ लेवल सेलेक्ट आपको करना है, लेवल सेलेक्ट करने के बाल, इंसर के अन्दर, के लाइन के अन्दर आपको ये उप्चयन सेलेक्ट करना है, ये उक्शन सेलेक्ट करने के बाद आपका एक रफ जो है, ये ग्राफ जन्रेट करागा। ने यहां के बाद आपको आप डिसाइड करना है कि X AXIS Y AXIS पर आपके कौन से लेयर होना चाहिए कौन से अपसेट कहां पर होना चाहिए मैं इसकोड़ाब से थोड़ा वप शिफ्ट ист सहए उमारे जो लेवल से समने रेंच देने के लिए दिखना पर शिपकरम सेелेनी बाद चाहिए इसको यहां पर शिफ्ट करने ऐह तहां पर हमारे लेयर से यह पर देखिये अपसेट स 2011 D elections है overall हमारी X AXIS परilled है तो हमको य इसपर चाहिए यहां पर देखिये हमें रो पालव करके जो उक्षिन है जिसको हम ख्लिक करेंगे यह स्विश हो गया यह यहां यह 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 पाले प्पर इड़ेता जो ही ज़ा गया तो आप स्वेक्ट है तो यहां पर देखिए और यह पर क्या शो कर रहा है यह पर आपको नहीं चाहिए तो इसको रिमूव करने के बाद यह जो आपका एक इसक declan पर 123 जो हमारे उसेह एक तीन आत इसली एसनों इसने यहँ पर क्या डिस्वेट आपकल शो रहा है जिसको लेकी करना एक Creatju लेक्टान के बाद कि स्क 것은 करने के बाद में में ठाइब करेंगा ये सिंटर आपका ये राई्ट साइप लेंट रोगुगत करेंगा ये इह पर और यहां पर जयंड में शो और है कोई इसका इनिकेट चाहिए आपके frequency कम ज्यादा करना है एक axis की या y axis की बाब इसका right click करके format axis में जाकर यहाँ frequency major unit के लिए 0.05 अगर आपको लगता है जो यह 0.1 इसका frequency चाहिए एक एक लिए चेंज होया है यहाँ अगर आपको यह के लाइन का फिकने में चेंज करना यह तुसको थीगने करके शॉलेकर इसका ये सलेकर करके format data series में जाकर mine style में जाकर यहाँ सेंसा funz alleine करनेी कि आप ऊजा सके बन खेंग सकते मुद娘 can इस टाइक से हम जो है क्रॉस सेक्शन बना से क्रॉस सेक्शन के साथ एल्सेक्शन का भी ड हमिलेयो ओर है करुप हम यह और हम लेन मEMA है तो अब सबसना से सिस्क्राइब करुछ करिए दो को अंकर एका करहुड. बेसको एक्सेल में इकलती हुए एस्टीमेड अकर आपको बनाना है तो इसका वीडियो हम आगे डालने वाले हैं थैंक्यू वेरी मुझ